दोस्तों, ब्रिक एक ऐसी चीज़ है जो हर construction में यूज़ की जाती है और उसकी क्वालिटी कैसे चेक करते हैं वो आज मैं आपको बताऊंगा। आपको ना इस चेक के लिए कोई लैब चाहिए, आप खुद घर पे इसका चेक कर सकते हो कि जो आप ब्रिक ला रहे हो, क्योंकि घर में कम से कम बीस से तीस हज़ार ब्रिक लग जाएगी छोटे से छोटे घर में। तो उसकी क्वालिटी चेक करना ज़रूरी है क्योंकि सात से आठ रुपये में ब्रिक मिल रही है। तो सबसे पहला टेस्ट क्या है, देख के पता चल जाएगा। सामने आप देख रहे हो जहाँ नाम लिखा हुआ है पी बी के, ये होता है फ्रॉग, इसको टेक्निकल वर्ड बोलते हैं फ्रॉग। इसकी जो लंबाई होनी चाहिए, जहाँ पी बी के लंबा लिखा हुआ है, ये सौ एम एम या चार इंच होनी चाहिए। और इसका जो गड्ढा होगा, मतलब जहाँ कितना गहरा होगा, वो बीस एम एम, मतलब एक इंच गहरा होना ही होना चाहिए। और ऐसे चौड़ाई बोले वो भी एक इंच या तीस से चालीस एम एम आपकी होनी होनी चाहिए। वो ब्रिक अच्छी है, वो अर्थक्वेक को रेसिस्टेंट कर देगी। जो अगला टेस्ट रहता है वो रहता है हमारा एब्सॉर्प्शन टेस्ट या वेट टेस्ट बोलो। इसमें क्या करते हैं, हम एक ईंट लेते हैं, उसका वेट करते हैं। जैसे हमारा वेट आया two point two three six K G। कोई भी गाड़ी आई उसमें से एक दो ईंट उठा लो। फिर क्या करना है, उस ईंट का वेट करके उसको कर देना है, आपको पानी में डुबा देना है। चौबीस घंटे के लिए वो पानी में डुबाई रखनी है ईंट। ऐसे ऐसे करके तीन चार ईंटें आप डुबा लो। जब उसको चौबीस घंटे के लिए रख देना है, वो जो ईंट होगी वो
पंद्रह से बीस परसेंट ज़्यादा पानी वो नहीं पीनी चाहिए।
अगर उसका वेट है 2.2 हमने जैसे देखा तो 2.25 या 2.253 से ज़्यादा होना नहीं चाहिए। देखो 24 घंटे हो गए थे, अभी हम इसको निकालेंगे और इसका वेट एक बार दोबारा से करेंगे, चेक करेंगे इसका वेट कितना आता है। देखो वेट आया इसका 2.586, मतलब इसका 15% ज़्यादा हुआ, तो ये ब्रिक हमारी पास होगी। अगर इसका 15 से 20% आएगा तो ये पास हो जाएगी। और फार्मूला अगर मैं बताऊं आपको चेक कैसे करना है, वो सामने आप फार्मूला देख रहे हो। पहला का वेट आया होगा जो माइनस दूसरा का वेट डिवाइड बाय पहला का वेट इंटू हंड्रेड आपको कर देना है। अगला टेस्ट है हार्डनेस टेस्ट, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। इसमें क्या करना है, कोई एक ईंट उठानी है आपको, उसको फेंकना है तीन से चार फीट ऊपर से, या एक मीटर या पंद्रह सौ से ऊपर से फेंकना है। अगर वो नीचे टूट गई ईंट तो वो ख़राब क्वालिटी की ब्रिक है, उसको आपको कभी भी यूज़ नहीं करना है दीवार बनाने में। अगर वो नहीं टूटी तो वो अच्छी ब्रिक है, मतलब एक दो ब्रिक फेंक के देखो, उसमें आपको चेक हो जाएगा। देखो अगला जो टेस्ट है वो देखने से ही आपको लग जाएगा आइडिया। देखो उसका करना है कलर टेस्ट। जो भी आपकी गाड़ी आएगी ब्रिक की, उसमें जो ब्रिक आएगी सबका कलर एक जैसा होना चाहिए। मतलब ये नहीं, थोड़ी क्या होता है, थोड़ी लाल लाल ब्रिक होती है, कुछ बीच में से पीली पीली होती हैं, तो वो ब्रिक क्या होता है, पकी नहीं होती है अच्छे से, वो भट्ठे में अच्छे से पकाई नहीं गई होती, जल्दी जल्दी निकाल दी होती है। तो वो ब्रिक आपने कभी नहीं लेनी है। मतलब एक जिसका एक जैसा कलर होगा वो हमेशा ब्रिक आपको यूज़ करनी है।
अगला टेस्ट भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट है, जिसमें आपको चेक करना है कि आपका ब्रिक का साइज़ क्या है। अगर मैं स्टैंडर्ड साइज़ की बात करूँ, जो ब्रिक हमारी रहती है नब्बे एम एम बाई नब्बे एम एम बाई एक सौ नब्बे एम एम की, लेकिन जो आप सामने ब्रिक देख रहे हो वो है दो सौ बीस एम एम बाई सौ एम एम बाई पैंसठ एम एम की। ब्रिक का साइज़ जो भी हो, क्योंकि हर भट्ठे पे हर जगह अलग अलग साइज़ रहता है, लेकिन एक स्टैंडर्ड साइज़ होना चाहिए भट्ठे का। जो भी वो ब्रिक भेजेगा उसका रेट उसी के हिसाब से होता है। तो जो भी आपकी गाड़ी आए उसमें चेक कर लेना है, कम से कम 10 से 12 ब्रिक चेक करनी है कि उनका साइज़ क्या है। अगर उसमें साइज़ आगे पीछे हुआ तो वो ब्रिक अच्छे से बनी नहीं है, मतलब ऐसे ही आपको फेक मन दिया हुआ है। तो हमेशा साइज़ एक जैसा होना चाहिए ब्रिक का। जो अगला तरीका है ब्रिक को चेक करने का वो है स्क्रैचलेस। मतलब क्या करना है, किसी से भी कोई वकील ले लो या हाथ से नेल से उसको निशान मारना है। अगर उसमें निशान पड़ गया तो थोड़ा बहुत तो निशान पड़ेगा, लेकिन गहरा अगर निशान पड़ा तो वो ब्रिक अच्छे से भूनी नहीं गई है, मतलब उसमें लोचा किया गया है, जल्दी से उसको भट्ठे में से निकाल दिया है, वो ब्रिक आपके काम करने लायक नहीं है, क्योंकि वो जल्दी ही टूट जाएगी और वो पानी सोख के अंदर पानी खींचती है वो ब्रिक। तो आपको ऐसी ब्रिक कभी भी नहीं लेनी है। अगला टेस्ट यो है, सिंपल टेस्ट है। क्या करना है, एक ब्रिक को तोड़ना है, उसमें अगर इम्प्योरिटी दिखी, देखो क्या होता है, कुछ ब्रिक के तोड़ोगे अंदर आपको देखोगे कपची पड़ी होती है, एग्रीगेट के थोड़े थोड़े पीसीस पड़े होते हैं, मिट्टी होती है, तो इम्प्योरिटी हुई अगर, वैसी ब्रिक आपको कभी नहीं लेनी है। उसके अंदर आपको कुछ भी मटेरियल नहीं दिखना चाहिए, क्योंकि जो अच्छी ब्रिक बनाई जाती है क्लास ए की, उसमें अच्छे से जो छाना जाता है मटेरियल, उसके बाद वो ब्रिक बनाई जाती है। सामने आप देख रहे हो निशान भी पड़ा हुआ है, तो इसमें एक पत्थर था, तो ये ब्रिक अच्छे से नहीं बनाई गई है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी ही देनी है। जो अगला तरीका है ईंट को चेक करने का वो है, क्या करना है, एक ईंट लेनी है, उसको 24 घंटे के लिए पानी में डाल देना है। पानी में से निकालने के बाद अगर उस पर सफ़ेद सफ़ेद दाग लगा होगा तो वो ब्रिक अच्छी नहीं है। उसमें सॉल्युबल साल्ट जो रहते हैं वो होंगे, वो बाद में दीवारें ख़राब करती हैं, सीपेज करती हैं और आपकी पपड़ी बनना स्टार्ट हो जाएगी। तो ऐसी ब्रिक आपको कभी नहीं लेनी है।
अगला जो टेस्ट है वो क्या करते हैं, हम स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं। इसका मतलब क्या है, स्ट्रेंथ टेस्ट। इसमें क्या है, जैसे हम क्यूब टेस्ट आपने सब लोगों ने देखा ही होगा, जैसे कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होता है, इसमें जो मशीन आती है हमने उसमें ईंट को रखते हैं और उस पर लोड डालते हैं। अगर उसका मतलब 3.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आया लोड, मतलब उस लोड पे वो टूट गई इससे कम पे, तो वो ब्रिक अच्छी नहीं है, या 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अच्छी ब्रिक की यही खासियत है। अगर इससे कम में टूट गई वो क्वालिटी की अच्छी ब्रिक नहीं है। नेक्स्ट क्या होता है, नेक्स्ट टेस्ट जो है उसमें क्या करते हैं, हम दो ईंटें लेते हैं, दो ईंटें ली, उसको आपस में टकराते हैं। ये आपने काफी टाइम भी किया होगा, जब नीचे भी आप ईंट फेंकते होंगे तो एक आवाज आती है, जैसे मतलब रिंग की आवाज नहीं आती, किसी ब्रिक को टकराओगे आप चेक करना कभी, तो एक अच्छी सी आवाज आती है। अगर वो आवाज आई मतलब वो अच्छे से पकी हुई ब्रिक है, उसमें जो मटेरियल यूज किया है वो अच्छा ब्रिक है। अगर आप ऐसे टकराओगे, या तो वो टूट गई या तो उसमें कोई आवाज नहीं आई, तो वो ब्रिक अच्छी क्वालिटी की नहीं है। तो ये पांच छह टेस्ट थे जो आप घर पे भी कर सकते हो, इनसे आपको पता चल जाएगा आपकी ब्रिक अच्छी है या नहीं। थैंक यू गाइज, और प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो यार, और बेल आइकन को जरूर दबा लो, क्योंकि रोज डेली हमारी वीडियोस आती हैं और आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और कोई भी हेल्प आप चाहिए कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। Thank you guys.